प्यारे साथियों नमस्कार दोस्तों, आज अपन यहाँ बात करेंगे साथियों, लगभग एक दिन पहले शिक्षा मंत्री जी ने कहा था कि नब्बे हज़ार अलग अलग टीचरों की भर्ती होगी, ठीक है ना। इस न्यूज़ की साथियों मैं आपको एक बार पूरी सच्चाई बताना चाहूँगा, क्या ये नब्बे हज़ार नई भर्तियाँ आएंगी या फिर जो वर्तमान में जो फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड की जो अड़तालीस हज़ार वैकेंसियाँ हैं क्या इसी में ही शामिल है या नहीं, ठीक है, या फिर अलग से कोई नब्बे हज़ार की शिक्षक भर्ती होगी, ठीक है ना। तो साथियों देखो भाई, सबसे पहले अपन यहाँ बात करेंगे कि जो ये नब्बे हज़ार वैकेंसियों के बारे में शिक्षा मंत्री जी ने कहा है तो इसमें कौन-कौन सी वैकेंसी शामिल होंगी, ठीक है। देखो साथियों, मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लेना चाहूँगा। देखो दोस्तों, पहले आप इस न्यूज़ को पढ़ सकते हो, आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। मैं एक लाइन के माध्यम से स्पष्ट कर देता हूँ। इसमें लिखा है कि स्कूल व माध्यमिक शिक्षा की अनुदान मांगों पर बहस का मंत्री कल्ला ने दिया जवाब। नब्बे हजार शिक्षकों की भर्ती प्रक्रियाधीन, तबादला नीति सीकर। यानी कहने का मतलब जो नब्बे हजार है उन शिक्षकों की भर्ती है वो अभी प्रक्रियाधीन है, यानी लगभग नब्बे हजार में से लगभग जो शिक्षक भर्ती है उनके पेपर यानी एग्जाम हो चुके हैं, जिसमें साथियों आपकी जो REET की भर्ती हो जाएगी अड़तालीस हज़ार की है, है ना। और उसके बाद साथियों फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की भर्ती इसमें हो जाएंगी, ठीक है ना। और उसके अलावा राज्य सरकार ने साथियों घोषणा की थी, आपने देखा होगा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं लगभग बाईस हज़ार के आसपास जो पद घोषित की थी। कहने का मतलब ये हुआ साथियों, REET के अड़तालीस हज़ार, ठीक है ना, फर्स्ट ग्रेड और इसके बाद सेकंड ग्रेड के जो पद हैं, है ना, उनको मिलाकर इसमें जो भर्तियां हो चुकी हैं, जैसे भाई जिनका एग्ज़ाम हो चुका है, आधी भर्तियां वो शामिल हैं। और उसके अलावा जो नई भर्ती साथियों जुलाई माह में जिनका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है, जिसमें आपकी REET की भर्ती होगी, है ना, बारह हज़ार पे फर्स्ट ग्रेड की भर्ती होगी और सेकंड ग्रेड की भर्ती होगी, और ये भर्ती आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो कहने का मतलब साथियों ये हुआ कि नब्बे हज़ार जो भर्ती है वो साथियों बिल्कुल फ्रेश भर्ती नहीं होगी, ठीक है। इन नब्बे हज़ार में साथियों लगभग सत्तर हज़ार ऐसी वैकेंसी हैं जिनका पेपर हो चुका है, ठीक है। जैसे लैब असिस्टेंट हो जाएगा, कंप्यूटर अनुदेशक हो जाएगा, REET अड़तालीस हज़ार हो जाएगा, फर्स्ट ग्रेड व सेकंड ग्रेड, ठीक है। और जो जो बाकी बचती हैं वो नई भर्तियां होंगी, ठीक है ना, जिसका नोटिफिकेशन आपको जून या जुलाई या अगस्त के आसपास देखने को मिल सकता है, ठीक है ना। ये भर्तियां हैं, इनके अलावा साथियों नई भर्ती और नहीं आएंगी, ठीक है। हाँ, इतना है कि भाई इनकी संख्या में यानी इनके पदों की संख्या में बढ़ोतरी की जा सकती है। तो जो साथी हमारे कमेंट्स कर रहे थे कि नब्बे हज़ार भर्ती हैं क्या ये नई होंगी, तो साथियों नई वैकेंसी नहीं होंगी, इसमें से बीस या पच्चीस हज़ार वैकेंसी हैं वो ही बिल्कुल फ्रेश भर्तियां होंगी जिसमें ये भर्ती शामिल है, ठीक है ना। और जो first grade, second grade, third grade का पेपर शामिल हो चुका है वो भी इन्हीं नब्बे हज़ार में शामिल है। ठीक है, तो टेंशन बिल्कुल ले नहीं, जो भर्ती आने वाली हैं उनमें से कोई एक पर फोकस कर लीजिए, ठीक है ना, और जी जान लगाकर मेहनत करिए, आपको निश्चित तौर से सफलता मिलेगी। और जिनका पेपर भाई REET का अच्छा नहीं हुआ है वो निराश ना।